नमस्कार, मैं राजेस शौवान, आज चर्चा कारियकरम में आपको स्वागत करता हूँ और आज हमने विशे लिया है है खायदराबाद में जो हुक्के कारवार चल रहे हैं, हुक्के सेंटर्स चल रहे हैं उसके उपर और इसके लिए हमारे पैनल पे आज है निजाम कॉलेज के प्रोफेसर स्री अविनास जैस्वाल जी तो जैस्वाल जी आपको इस प्रोग्राम में स्वागत करता हूँ और सबसे पहला प्राशन ये पूछता हूँ कि हाधराबाद में एक्चुलि में जितने हुक्के सेंटर्स चल रहे हैं ऐसा क्यों? इतने हुक्के सेंटर्स कैसे चल रहे हैं? राजेज जी मैं सबसे पहले दर्शकों को वसंद पंचिवी शुपकामने देना चाहूंगा क्योंकि विद्या की देवी सरस्वती का दिन है ये इसके बाद मैं आपसे ये आपका जो कहना है कि हैदराबाद और हुका सेंटर्स और नशा ये इसी बात नहीं है राजेज जी है हैदराबाद कि हम हैदराबाद में रहते हैं हैदराबाद से हमनारा संबंद है आप हैदराबाद के आपके पास रिपोर्ट्स आती है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि ये मात्र हैदराबाद की ही समस्या है ऐसा नहीं है राजेज जी देश के लगबग हर विकसित जो श यहां पर पुलिस के नाकों तले चल रही है बार बार रहे हैं हुके सेंटर तोड़े जा रहे हैं फिर हुके सेंटर दूसरे दिन फिर खड़े हो जा रहे हैं तो क्या समझे इसके लिए सुरे चीज सबसे पहले इस समझे में आपसे कहना चाहूँगा बताना चाहूँगा आप इससे परिशित है हो सकते है कि दक्षिन भारत में इसका प्रशला नहों मगर उत्तर भारत विशेश कर हिंदी भाषी प्रदेशों में मध्य प्रदेश हो जह है दिल्ली हो या राजस् हुक्य का एक विक्ति से दूसरे विक्ति के से संबंध होता है जैसे आज के जो आधुनी की हुक में अगर हमारे घर पर कोई आता है तो हम उससे पूस्ते वे आप चाई पीएंगे कॉफी पीएंगे या थंडा पीएंगे बर जैसे हमारे को यह देखना पड़ेगा कि पहल को फुक्का देता है और कैसे पता चलता है कि वह आप दोनों के घनिष्थ सब्सक्राना अर्थात है मुण सकते हैं कि वह उसका एक सामाजिक परमपरा का भाग है लेकिन उसको एक विक्रित रूप से अब समाज के सामने प्रस्तुत किया जा रहा है आज हुक्के का जो सोरूप है सोरूप ही बदल दिया गया है हुक्के की जो परिभाचा है वो परिभाचा पुरी की पुरी बदल दी गई है आज हुक्का नयम जैसे ही लिया जाता है हमारे मन मस्तिक्ष में ऐसे वे वस्तु की बात आ जाती है जो कि एक नश्या करने का साधन है तो यह समको सोचना चाहिए कि भी हुका क्या होता है हुके का किस प्रकार से दुश प्रचार करके उसका दुरूपियों किया जा रहा है आपको क्या लग रहा है कि बार बार ये जो तोड़ना और फिर से हो जाना पुलीस निगा तोड़ता है रेड करता है फिर से हो जाता है कि सोची समझे चाल कर सकते तो क्या बन करेंगे मगर उसके कुछ नियम है कि उसमें 18 साल से कम वाले लोगों को प्रवेशना दिया जाए उसमें किसी प्रकार के नशीले पदार्तों का प्रयोग न किया जाए जब पुलिस को यह एक विशेश होता है टास्वर्स हैदराबाद पुलिस का बहुत ही वह इसमें जो बिना वर्दी में वो लोगों का काम यहीं रहता कि वह इसे फुक्के पारलर या जहां भी गैर कानूनी काम हो रहे हैं वहाँ पर नजर रखी जाए बहुत अ आश्वस्त होने के बाद ही वह वहाँ पर जाकर रेट करते हैं वहाँ पर जो तोड़ते हैं जैसे एक दोर दिन चार दिन पहले हमने देखा कि भई हुक्का पारलरों पर रेट की गई पूरी तरह से समाचर को कि शायद बहुत कम लोगों ने पढ़ा सिरिफ टैटिल कि हुक्का पारलरों पर रेट की गई मैंने जहां तक उसको पढ़ा है ध्यान से पढ़ा है तो उसमें मैं ने देखा है कि पुलिस भी भागने हुक्का पारलरों में जो गयर कानूनी रूप से बने हुए धाचे थे उनको तोड़ा है और जहां भी 18 वर्से कम की उम्रिके लड़कों को प्रवेश दिया जाता है या नशे के पदार्थों का सेवन किया जाता है उस पर पुलिस कड़ी कारवाई करती है बशरती की पुलिस तक बात पहुंचे कैसे पहुंचेगी क्योंकि ज़्यादा देखा है बीच में मैं एंटरफेर कर रहा हूं सॉरी बर मुझे ये बता ये कि 18 साल से क्या जब ज़्यादा हो जाए तो क्या वो कुछ भी कर सकता है सबके लिए पर्मिट है मैं इससे पहले भी आपको बोला था राजेश जी की भारतिय सम्मिधान अत्रा वर्ष की ज़्यादा आयू के बाद विक्ति को उसके कुछ अधिकार देता है उन अधिकारों का दुरूपयोग करना या दुरूपयोग करना ये विक्ति के ओपर निर्वर करता है जैसे वीच साल एकिस साल से कम वालें को सिगरेट भी नहीं देना चाहिए मर सिगरेट की दुकान पर आप जाओ खड़े रहा हो वह देशते तो चोटी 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 चीज़े हैं जो की सरकार की नजर में आने से पहले ही वह अपने आप जो यसो उसको जो यसो कार्य वनित कर द आधुनिक होने की होड में लगे है हम यह समस्ते ही कि यह यह करेंगे तो हम लोग आधुनिक कहलाएंगे हर आदमी हर वीकटि जदातर लोग सब यह समाज में रहते हुए भी अशब्रे कारियों को भी जैसे वह एक आधुनिक ताकार रूप मानते हैं जैसे आटकल शराब एक जमाना था जब जो इस वोड़ शराप पीना बुरा माना जाता था अजकल कई मावापों देखे आप उनके माने मुझे ता कि मेरा बच्छा शराप पीता है मामूली चीज़ है वह अजकल यह जनरेशन है यह जनरेशन गया पर चलता है बोलते हैं इस पर ध्यान देना पर जदी आप बोलें तो इसमें माबाप के बहुत बड़े रोल हो है कि अपने बच्चे को नसा से कैसे के दूर रखे या गलत काम से कैसे दूर रखें यह तो बिलकुल जग जाहिर बात है बिलकुल सभी जानते है कि मनिश्री की सबसे बड़ी शिक्षक होती है वह उसकी म आजकेस monde centers जितने हुके centers और नसे के जो भी centers खूल रहे हैं इसके आस पास ही को मैं तोक्या पुलिस इसके उपर में खास कारवाई नहीं करनी चाहिए अज एकी हुका centers को तो आप बनने कर सकते कानी के साथ खाया का परंपरा varied के से बिलकुत D वह रहीता, जिसकों कि फासी की सज़ा हो तो इससे पूछा जाता है कि तेरी अंतिमिच्छा क्या है? तो वो बोलता है कि मेरी मांगे एकान में कुछ भोलना चाहता हूँ. जब उसकी मां मां उसके नज़ेख जाती है तो उसका कान काट लेता और वो बोलता है कि अगर तुने मुझे पहली बार जब चोरी की थी तभी मुझे रोका होता तो आज मुझे फासी नहीं होती तो कई माबाप जान कर भी जह सो इससे थोड़ा अंजान होते हैं और यह समझते हैं कि भई ठीक है एक आद बार हो गया होगा दूसरी चीज खुछ माबाप ऐसे है जिनकों की इस बारे में यह जो लट है हुके की हो या नशे की हो आपको ज़्यादातर ऐसे वर्गों में मिलेंगी जो बिलकुल निरंकुश है जो कि आर्थिक रूप से बहुत सौतंतर है बहुत शक्तिशाली है और या तो अधिकारी करूप से शक्तिशाली है या राजनेती करूप से शक्तिशाली है आज आप देखिए जब भी कोई रेड होती है पकड़ा जाता है मैं समन में फिर आपसे बोलूँगा कि युवर का मतलब यह नहीं कि सिर्फ बच्चों के लिए यह युवक युटी युटियां भी इसमें बराबर की जो है तो आजकल है वहां देखा जाता है कि कोई भी समाचार जब छपता है या मीडिया में बता जाता है तो उसमें एक लाइन हर समाचार में मैंने पड़ी है राजे जी कि इसमें कई बड़े राजनेताओं और अधिकारियों के बच्चे हैं अर्थात इससे यह मालूम होता है कि जो माता पिता अपनी संतान की और ध्यान नहीं देते हैं वो यह समझते हैं कि हमारी जिम्मेदारी वह एक हजार दे दी है दो अजार दे दी है लाक रुपए दे दी है या एक एटियम कार्ड दे दी है उसको एक डिविट कार्ड दे दी है और हमारी जिम्मेदारी खतम हो गई वो माता पिता अपने बच्चों को जैसी होती है, राजेज़ जी, कि वो जैसी बुराई की और, बुरी चीज़ों की और, बुरी बातों की और, बहुत जल्दी आकर शीत होता और उसमें से निकलने में आता हो, उसको बहुत समय लगता, या कभी-कभी वो उसके बाहर ही नहीं आ सकता, माता-पिता का एक और विश्वास होता है, आपका भी है, मेरा भी रहता, मैं सुचता है कि कोई कुछ भी करें, कोई कितना भी खराब हो, मेरी संतान ऐसा नहीं कर सकती है है वह नहीं देखती है कि वह किसके साथ जारी क्या कर रही है क्या कर रहा है वह समझती है कि मेरी संतान कुछ ने करते मगर एक पुरानी कहावत है काजल की कोठी में कैसे भी सयान हो जाए एक लीख लागे है पर लागे है पर लागे से सहीया में रखना चाहिए छूट दीजिए हम पतंग भी उड़ाते अभी संक्रांती गई कितनी डील देते राजेजी हम लोग जहां तक नुकसान हो रहा वहां तक डील देना जहां नुकसान होती है तो उसको डूर कीचनी चाहिए यह माता-पिता को द्यान रखना चाहिए सर मैं और एक चीज जानना चाहता हूं कि जितने यूबा पर जितने भी आ रहे हैं maximum foreigners जितने भी रह रहे हैं यह लोग या तो बेचने में सामिल रहे हैं जब भी पुलिस पकड़ रहे हैं या तो फिर उस कारोबार में direct-in-direct किसी तरह उन लोग का support रह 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 या उन लोग मिले उगे रहे रहे इसके बारों में आपका क्या कहना है कुछ देशों में जैसे नशे में जैसे हम हुक्के से थोड़ा आटेंगे और भी नशीले पदार थे जैसे गांजा है अफीम है कोकीन है वगरा वगरा है सबसे पहले मैं चाहूंगा कि पुलिस विभाग और फ्रशा आटेंगासन, सरकार, जो जिम है, जो बॉड़ी बिल्डिंग के जिम है उनके ओपर नकेल कसे कि वहाँ पर जिस प्रकार से मैंने सुना है कि वहाँ पर दवाईयां ली जाती है वही से जैसे उसको आदत पढ़ती है जैसे अफीम है, गांजा है, चरस है, खोकीन है यह तो यह तो नाम मैंने सुने किस प्रकार से होते नहीं और सबसे बड़ी चीज है जैसे आपने बार बार यह कहा है जिसे मेरे जिसे थोड़ी तकलीफ पहुंची है राजेज जी कि हैदराबाद नशा मुक्त कब होगा है ऐसा नहीं है यह सारे देश की समस्या है आज अगर आप प तो सार आपको क्या लग रहा है कि राजपितिक प्राटिया इतने अवियान चंड रहे हैं तो नस्फामिऊत अवियान अईस्ज़ लाजफित रगारएं किसी तरीके से रोक सके ओने लोग पर घंते हैं कि यह तो उन्हें बाते हैं तो उससमें सब बाता की जाती है उसके बाद जो सब अपने अपने कारे में वेस्थ हो जाते हैं, फिर जब चुनाव आते हैं तो फिर उनको उस बात की याद आती है, अगर हमारे देश के कुछ नेता जो की अपनी जिम्मेदारी समझ ले, मैं यह नहीं कहूंगा कि सारा राजनेता अपनी जिम्मेद अर्ट समझेंगे की वह क्लियों का एक वरिष्ठ नागरिक होगा governo एक समधार होगा देश की उन्नती विकास प्रगति यह सब का जो एसे जिम्मेदारी इसके अदनी समझ्भ से आध कुरिव गोस चीजिंम्मेदारी मुधारी कुपनी दिऊनल जता है Stuart कर्फूर हो जाते हैं सरकार राजनेताओं से बनती है सरकार पूरे हर जगा पे तो नहीं रख सकती न क्या जब जब चुनाव आते हैं हर पार्टी बोलती है कि हम युवाओं को आगे बढ़ाएंगे युवाओं को टिकेट देंगे युवाओं को चुना में ठहराएंगे युवाओं को से हम काम लेंगे युवाओं का भविश्य किस प्रकार से निर्मान कर सकते हैं उसके लिए क्या खाले एक लैपटाप देने से युवाओं का भविश्य बन जाएगा नहीं युवाओं को आर्थिक तो बस वो यह देखती है कि मेरे साथ एक दस यूवार है बद यह नहीं देखती कि जो बाकी के यूवा है जिनका मेरे से अप्रत्यक शुरूप से भी संबंद रहा है अपने एक छोटा सा चुनाव शेत्र रहता कोई बड़ा ने रहता आपने समझते कि आपको क्या इस बात क पूलू तो क्या है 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 अपके पास हो सकता है कि जैसे मैं बोलूगा ऐसा नहीं हो सकता तो आप मेरे सामने कुछ आंकडे रख देंगे क्या की वीडिया का अपना इलग काम होता है उनका अलक इन्टिलिजनस होता है वो अपने इस हैब से काम करते है 15% इन 15% में राजेश जी हैदराबाद के स्थानिय युवड् यूवतियां बहुत कम होंगे जिस प्रकार चावल में कंकária होते हैं उस प्रकार थोड़े- आपको बशीरबाग पर नहीं है आपको काचिकुड़े चोरस्ते पर नहीं है आपको चारी मिनार पर नहीं है वो कहां पर है बंजराहिल सिकिंदराबाद, जुबली हिल्स माधापूर, क्यों? क्योंकि उनको मालूम है कि इसमें आने वाले जितने लोग हैं इसके बारे में बताया गया था एक ड्राइव चलाते पुलिस वाले, शराप के लिए सडाप पिकर गाड़ी चलाने हो रहा है खुशे निवार के दिन ही क्यों करते राजे जी क्योंकि पुलिस डिपार्टमेंट को इस बात का पूरा पूरा अंदाजा है कि यह इसमें जो आईटी सेक्टर के लोग है वो सैटरड़े के दिन जो ऐसे वीकेंड मनाते एक फैशन हो गया आज के लिकेंड पांस दिन का हफ्ता, दो दिन का वीकेंड, सैटरड़े के दिन खाओ पियो, राप तक मजे करो, और संडे के दिन आराम करो, मंदे से फीर काम, एक फ्रेश होया आते हो लोग, उसी लिए, तो आप जो बोर रहा है हैधराबाद के 15% में है, हैधराबाद के स्थानिय लोगों के, जैसे तिल्गू की महीने जैसे एक बात करने वालों में, इस्थानिय लोग कितने है, हैधराबाद के वासी कितने है, उनकी संक्या बहुत कम होगी, होगी, तो उनके साथियों की होगी, जो की बाहर से आए वे है, तो क्या बाहर से आने वाले बच्चों को, क्या यहां के पुलिस को नियम नहीं बनता है कि उनके लिए कुछ कड़ाई पेस किया जाए या कुछ कड़ाई किया जाए ताकि वो लोग ऐसा ना कर सके नियम है और उसके पर कारवई की जाती है ऐसा नहीं है कि कारवई नहीं होती तो फिर भी ये बार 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 नसे क्या जब भी हम देख रहे हैं कल परसों के अंदर में बहुत बड़ा कंसर्णमेंट पकड़ में आया ड्रक्स का जिसमें दो फॉरिनर्स पकड़ में आया है तो ऐसा बार बार हम देख रहे हैं कि जब भी आ रहा है तो इसी टाइप का बाहर वाले आके ये कर रहे हैं तो क्या उन लोग के लिए कोई लगाम ऐसा नहीं किसा जा सकता रजेजी नियम तो कानून तो उनके लिए भी है जो कि भारती के लोगों के लिए है इसमें सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी, जिसे मां हैधरावाद में मैं जिस कॉलेज में काम करता हूँ, निजाम कॉलेज, जो की लगवाद एक 130 साल पुराना कॉलेज है, और देश के सबसे पुराने कॉलेज हो में से एक कॉलेज है, वहाँ पर साले 400 वी दियार थी है, जिस जो एमबेसिस है, एमबेसिस का काम क्या आ रहे था, खोलिया, उनका काम नहीं है, निचुरल, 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 बिल्कुर, यह दूतावास जो होते है, उनका यह काम है, कि वो उनके उपर एक कड़ी नजर रखे, और उनसे बोलेगी, अगर आप किसी भी प्रकार की ग गुमने का जरुरती नहीं है, कि स्टेट परवड यह बच्चे लोग हमारे बच्चे को बिगाड रहे हैं, तो इसको रोकने के क्यों व्यवस्ता नहीं किया जा रहा है, उस पे भी सभी लोग वही से नहीं है, आप देखिया आप जितने हैं, दो, तीन एक छोटी-छोटे किसी देश से जैसे अपने संबन कुछ बच्चे को बनाने में एक मिट्टी का घड़ा को जैसे बना के मट्की बनाया जाता है, आप कुमार करता यह काम, वैसे ही सिच्चक करता है, बच्चे लोगों के लिए, तो शिक्चक लोग क्या चाहें तो यह बच्चे लोग को हम चाहते हैं क्योंकि हमको मालू है कि इस वस्तु से नशा नहीं होगा उसकी मानसिक्ता का नशा है जैसे इसके पहले भी मैंने एक बार कहा था आप से फिर बोलूँगा आपके रशा शराब में होता तो नाचिती बोतल तो जब तक बच्चों के मानसिक्ता में परिवर्त नहीं आएगा कुछ इसमें योगदान पिक्चरों का भी है जैसे मैं दम मारो दम हरे राम हरे कृष्णा एक मूवी आई थी उसमें गाना था दम मारो दम मिट जाएगा अब लोगों को यह याद रहे उसके बाद वो ने देखे कि वही उसने क्या कहने का प्रयास किया उसने यह कहने का प्रयास किया है कि वही जो नशीले पदार्तों के वज़े से बहुत सारे जो नुकसान होता है परिवार भी कर रहता है बहुत सारी समस्यां आ अब बच्चे को क्या समझ माता हुका आनो बहुत अच्छी चीज़ समझता पिक्चरों में आज भी देखवा एक हीरो को बताते हैं बिल्कुल बहुत करनी चाहिए अगर इसी शब्द आती है जो कि जो गलत मान सिक्ता को जो सोत्पन करते तो बहुत करना चाहिए जैसे पिक् पिता है तो वो सीगरेट पीक है माई भी हीरो समस्ता शराब है शराब पीते हैं बताते हैं और लिखे जा जाता कि शराब पीना स्वास्त के लिए हारी का रहा है उस सीन को कट क्यों नहीं किया जाता कट कर दो तो आपको लगता है कि सरकार भी सारा मिला जुला सरकार वाला बच्चों को अपने अपने शेत्र में जहां जहां इसे कार्य होते हैं या कुछ एक शेत्र में एक एमेले के शेत्र में हो सकते हैं कि इसे किते बच्चे होंगे वही आप बोले हैं सो बच्चे होंगे सो बच्चे क्या सो बच्चों में से हो जो इसो उनको बुला के समझा के काम नहीं करा सकता समझा सकता अगर सो में से अगर हो पचास को भी अगर जो इसो कन्वींस कर सका कि वह यह गलत काम है तो क्या नहीं तिक जिम्मेदारी उसकी पूरी नहीं होगी आपने कभी देखा आपके मीडिया कवरेट में सूचना में कहीं आया कि कोई है जो MLA है या जो इसो राजनेता है जैसे MLA बनेंगा तो पांच साल तक हो रहेगा MLA नई बना तो बनेंगा है कि मेरी जिम्मेदारी क्या है सिर्फ चुनाओं में यूस कर लेना चोड़ देना युवाओं को ये हैं और युवाओं का किस प्रकार से बहला हो सकता है एक लैपटाप दे दिए युवा हो जाता क्या युवाओं को सबसे बड़ी चीज़ है उसकी मानसिक्ता में परिवर्तन लाना उसको इस बात का अंद मान सिकता बोलता हूँ जाओ जमीन जैसे वीज उस पे डालेंगे उसी प्रकार से उसमें जाड़ोगा तो उस एच की बच्चों के ओपर ध्यान देना ना सिर्फ शिक्षक वर्ग का ना सिर्फ माता पिता का हरे का जैसे अगर हम जा रहे समझो राजर जी क्या आपने कभी दे की कमी है माबाप इस बात का ध्यान देना कि हुका जो होता है उससे नशा नहीं आता उससे बो और दुरगंद नहीं आती यो कि एक ऐसा मुझे जो पता चला है इसके बारे में जैसे आपने बोला मैं इसके बारे में पता किया हूँ माबाप को इसका पता क्यों नहीं चल र मिली है कि हुके के नाम पे हुके के अंदर में और भी कुछ चीज मिलाए जाता है और भी कोई चीज की बात क्या है नशेले पदार रफ सीधी सीधी बात है राजेश जी क्योंकि वेक्ति अगर को कोई सिरियत सजा वगरा क्यों प्रावधान नहीं किया जा रहा है भारती है कानून के जो प्रावधान है उसके हिसाब से ही उनको राजेश जी सजा होगी जी बिल्कुर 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 कि आजकल ऐसा हिसाब है तूँ डाल डाल तो मैं पात पत जी जी बिल्कुर तो ज हम जो इसे सफल नहीं होंगे। बाहर से आए हुए ऐसे लोग जियों की बिल्कुल डिरंकुश रहते हैं। बाहर से लोग बाहर से आए है उनको भी थोड़ा सोचना चाहिए कि वो कहा है। ये अपको हैदराबाद में चार में दिखीन हा है कि आपको हुका सेंटर है? नहीं है। बशिरबाग में है? नहीं है है. काची गुड़े पे है? नहीं है. बशिरबाद नहीं है है. घरत रहत के वाशी जादा रहते हैं। देखते हैं कि मेरी संतान कहां जा रही है, किस के साथ जा रही है, कहां कब आएगी। ये ध्यान रखते हैं। एक 2-4-5% है जो कि बिल्कुल आर्थिक रूप से स्वतंतर है या जिनके माबाप को इतना समय नहीं है कि अपनी संतान का ध्यान रखे वो इन सब चीज़ों की तरफ जाते हैं हम एक चीज़ देखते हैं प्रोफेसर साब कि यह जितने भी नसाय का आदी होते हैं या नसाय का यह जो टोटल सरकल जो चल रहा है यह सारा कॉलेज और स्कूल के आसपास ही देखने को मिलते हैं स्वाफाविक है इस बात के ओपर सरकार को और पुलिस प्रशासन को थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि अगर आईसी जगाओं पर इससे हुका सेंटर्स खुलते हैं तो उनको इपर विशेस्ट रूप से जो इसे कड़ाई से पालन करना चाहिए और करते भी एक कॉलेज कर उस टीम में रखा गया जिसमें मैं DSP के साथ काम किया हूँ कई ऐसी जगाहें जहां पर इससो नीचे शराप की दुकान है बाजी शराप की दुकान है और बिलकुल लगके डिगरी कालेज है आप मैं नारेंगुडे चोरस्ते पर देख लीजे आप जनता बार जनता बार की दिवार से लगा हूँ उपर जो कालेज है वेंकर डिगरी कालेज है उनको परमिशन कैसे मिलता है इस सीचे अब वो यह बोलते है कि साब यह मुर्गी पहले है आप अंडा पहले है जब वाइनशाप आले को पुस्ते हैं तो बलता साब मैं तो यहां पहले से मेरी दुकान कालेज के परमिशन गलत है जब कालेज वाले से बात करते हैं तो वो बोलता है कि साब मैं तो पहले से यह काम कर रहा था वो एकसाइज वालों की पैसे खिला के उन्हों ले लिया तो इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए किसी भी शिक्षन संस्तान के पास नजदीक में ऐसे किसी भी क्रिया कार्म करने वाली संस्तान नहीं होना चाहिए जिससे की युवा वर्ग की एक परसेंट भी बिगणने की संभावना हो तो आपको लगते हैं कि आज के डेट पे सब एक दूसरे को टोपी पहनाने के चक्कर में सीधी तरीके से जदी बोला जाए तो नसा के आदी युवा संख्या बढ़ते हुए चले जा रहे हैं मैं नहीं समझेंगा मैं इस बात से आपसे सहमत नहीं हूं राजेश जी युवा वर्ग बढ़ते नहीं जा रहे हैं हुका सिंटर जा रहे हैं अगर वहाँ पर हुका सिंटर में जाने वाले सभी के सभी बच्चे नशा करने जा रहे हैं यह नहीं बहुत कर रहा हूं आप पंजाब की बात ले लीजे पंजाब का तो पूरी उसके पर पिक्चर उड़ता पंजा पिक्चर बनी है आज चुनाओ का मुद्दा बना है पार्टियां बोल रही है कि हम आएं तो कर देंगे आज गोवा की स्थिती क्या है देखे आप क्या गोवा में एक जो सब भी व हुआ गया था तो हमारे मन में चितरा आता है यह एंज्ड़ोए करने गया था होंगा तो ऐसा नहीं है है हधराबाद में कुछ आप क्योंकि यह बाते बाहर आ रही है नशे से हुक्च का जो एसा दुरूपयों कि यह जो एक ऐसा वर्ग है हमारे समाज में जो कि किसी भी र अध्यादेश निकल रहे हैं बहुत सारे परिवर्तन रहा रहे हैं बहुत सारे नियम बदल रहे हैं तो सरकार को भी ध्यान देना चाहिए और कड़े से कड़े नियम ऐसे बनाना चाहिए कि अगर कोई भी हुका पारलर वाला एक बार अगर इस प्रकार से पकड़ा गया तो उसको आजीवन कारावास मिले आपको क्या लग रहा है कि सरकार इसमें नाकाम रहा है आज तक कोट का फैसले में ये में को सजा दे रहा है पर उस तरीके से क्या डर बोलके बिल्कुल नहीं है अपरादियों को इस ताइब कर रहे हैं कानून में परिवर्तन क्या वाशक्ता है हुक्का है हुक्का है हुक्का में चोटी-बूटी नशीगी बाते हो क्या रहता है कुछ कैसे प्रयोंकरते भी नहीं मानून है और जब तक जो एकर बचे को ले आकर टेस्टिंग कर से जाद आपको अंदर तक नहीं जाता हुशराभ अलग चीज है हाँ डरक्स की जो बात ह उसके कड़े से कड़े कानून है हमने देखा है कि बहुत बड़े अभीनेता नेता भी इसमें फसे है तो उनको जो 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 ज लेंगे ब्रेक के बाद स्वागत है आपका आज के लिए बस इतना ही मुझे लगता है प्रोफेसर साब जो बोल रहे हैं नसा मुक्त आने वाले यूबा दिरे दिरे नसा के और से दूर चले जाएं और चले जाएंगे मुझे विश्वास है यही सोचकर आज का यह प्रोग्र तान हे भी जब ग्रोग्री घर अने मुझे भीग स्वाज प्रैंखे घर्ड़ मुझे के लिए के इंक लिएओटर मुझे हैं तक्ष से लोग पह